500 में से 435 का मतलब हो गया कि आपके 87% मार्क्स आने हैं। 35 से 40% पीवाईक्यू ऐसे हैं जो केवल डेटा बदल के आ रहे हैं, तो इसलिए पीवाईक्यूज करने जरूरी है। फिजिक्स के हाई वेटेज वाले चैप्टर कौन-कौन से हैं जो इस बार आने की उम्मीदें हैं। मॉडर्न फिजिक्स के 20 पेपर में 62 सवाल हैं और इनको कैसे प्रिपेयर करना है यह भी मैंने लास्ट में बताया है। और एक्चुअल में 25 क्वेश्चन हमें करने होते हैं, तो आप देखो 500 में से 435 क्वेश्चन केवल इन 10 चैप्टर्स में से हैं, क्योंकि कोचिंग वाले जो पढ़ाते हैं ना वो एक्चुअल में ट्रेंड को देख के ही पढ़ाते हैं और वही एक्चुअल में एक्सट्रैक्शन होता है, मतलब निचोड़ होता है वो। हेलो बच्चों, कैसे हो आप? I hope पढ़ाई बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग तरीके से आपने चला रखी होगी अपनी। तो बच्चों अब टाइम आ गया है, जस्ट 5 मंथ्स बचे हैं, बिल्कुल भी एक्स्ट्रा टाइम नहीं है हमारे पास, कोई एक्सपेरिमेंट का टाइम नहीं है, बिल्कुल टू द पॉइंट स्टडी करने का टाइम है अब। अब आगे जो भी चैप्टर्स आप पढ़ोगे ये समझ के पढ़ना कि उन चैप्टर्स को दोबारा पढ़ने का समय आपको नहीं मिलेगा, आपको केवल रिवीजन का टाइम मिलेगा। इसलिए बच्चों अब जो टाइम बच गया है उसमें एकदम टू द पॉइंट स्टडी करनी है हमें, ठीक। अब इसी चीज को थोड़ी सी आपकी हेल्प हो जाए, मैंने थोड़ी मेहनत की है 2-3 दिन और ये वीडियो मैं आपके लिए लेके आया हूं। आपको मैं अभी ये बताने वाला हूं कि फिजिक्स के हाई वेटेज वाले चैप्टर कौन-कौन से हैं जो इस बार आने की उम्मीदें हैं। हाई वेटेज के साथ-साथ आप इनको ये भी कह सकते हैं इजी और सबसे ज्यादा मार्क्स सिक्योर करने वाले चैप्टर, आसान। इसमें मैंने टफ चैप्टर भी नहीं डाले हैं और आपको देख के अपने आप आइडिया लग जाएगा कि ये एक्चुअल में काम कर जाएगा। तो जैसे देखो फिजिक्स के चैप्टर है, जैसे मॉडर्न फिजिक्स 2024 में इन टोटल 20 पेपर हुए हैं, सारी शिफ्ट के मिला के 20 पेपर हुए हैं। 2023 में 22 पेपर हुए थे। मॉडर्न फिजिक्स के 20 पेपर में 62 क्वेश्चन मिले हैं। मॉडर्न फिजिक्स के 20 पेपर में 62 सवाल हैं। तो आप खुद देखो 62 को 20 से डिवाइड करूंगा तो 3 क्वेश्चन की गारंटी हो रही है कि 3 क्वेश्चन तो इसके आ ही रहे हैं। 2023 में आपको 3.5 के आसपास यानी कि 3 या 4 सवाल थे। करंट इलेक्ट्रिसिटी देख लो, ठीक है ना, इसके 2020 पेपर में 45 क्वेश्चन है, यानी कि मिनिमम 2 सवाल इसके जरूर हैं, इसके भी 2 सवाल जरूर आने हैं। तो आप देखो कुछ ये चैप्टर्स ऐसे हैं, इनके फिक्स हैं, इतने सवाल आने ही हैं। तो अगर आप इन चैप्टर्स को बहुत बेहतरीन लेवल पे प्रिपेयर कर लो तो आपका काम हो जाएगा। और इनको कैसे प्रिपेयर करना है यह भी मैंने लास्ट में बताया है, ठीक है ना, आपको कैसे प्रिपेयर करना है वो भी मैं एक्सप्लेन करूंगा, ठीक है बच्चों। ऐसा नहीं है कि बस यूं ही है, सारी चीजें बताऊंगा मैं आपको। अब बच्चों देखो सोचने वाली बात है, जैसे ऑप्टिक्स में 42 सवाल हैं, इसमें से भी 2 क्वेश्चन की है, इसमें से भी 2 क्वेश्चन के उम्मीद है, उम्मीद क्या श्योरिटी है, इसमें भी 2 क्वेश्चन की श्योरिटी, इसमें भी 2 है, इसमें भी 2 है, और इसमें से भाई 2023 में एक क्वेश्चन की श्योरिटी थी, इस बार 2 की है, तो हम इसका एक ही मान लेते हैं, मान लो, ठीक है ना। सेमीकंडक्टर का भी एक क्वेश्चन आएगा, ग्रेविटेशन का भी एक आएगा, ठीक है ना, हो गए 10।
दस टॉपिक हो गए, यही टॉपिक है बस। तो इन 10 टॉपिक्स में से आप अगर नोटिस करो तो देखो ना तो सेंटर ऑफ मास लिखा इसमें, ना मैंने इसमें रोटेशन लिखा, ना वर्क पावर एनर्जी लिखा, ऐसे कई सारे चैप्टर जो इनमें नहीं हैं। ठीक, अगर आप इन सारे क्वेश्चंस को जोड़ो, इनको और इनको, तो अप्रोक्सीमेटली 435 क्वेश्चन बैठते हैं आउट ऑफ 600। भाई 30 क्वेश्चन आते हैं ना, ठीक है ना, 20 पेपर में कितने हो गए, 600 सवाल हो गए, 600 में से 435 हो गए, और एक्चुअल में 25 क्वेश्चन हमें करने होते हैं। तो आप देखो 500 में से 435 क्वेश्चन केवल इन 10 चैप्टर्स में से हैं। फोर 500 में से 435 का मतलब हो गया कि आपके 87% मार्क्स आने हैं, 87% मार्क्स आने हैं अगर आप ये कर लोगे। चलो 87 ना सही, आप 80% मार्क्स तो 100% ले आओगे अगर ये वाले चैप्टर आप तैयार कर लोगे फिजिक्स में। और फिजिक्स में अगर आपके 80% मार्क्स आ जाते हैं तो आप खुद सोचते हो परसेंटाइल कितनी बनेगी, 99 प्लस बनती है फिजिक्स में ही 99 प्लस बनती है। और बच्चों ये हिसाब किताब ऐसे ही नहीं है, पूरे एनालिसिस के बाद है, राइट। तो आपको बहुत ज्यादा अच्छे से प्लान बना के ऐसे रूम में चिपका के चैप्टर लिख के इनको कवर करने की जरूरत है। मैं ये नहीं कहता कि पूरा सिलेबस नहीं करना, करना पूरा सिलेबस है, बट ये वाले टॉपिक आपके छूटने नहीं चाहिए, चाहे कुछ भी हो जाए, कैसे भी करो, टीचर के पास जाओ, अलग से लो, बट इनको पूरा करना है, ठीक है ना। और बच्चों प्रिपेयर कैसे करना है ये भी मैं बता देता हूं आपको, क्या चीजें पढ़नी है। सबसे पहली चीज नोट्स, नोट्स बनाने हैं आपको। नोट्स मतलब जो बने हुए हैं किसी के भी लो, अपने लो करो, आपके नोट्स बहुत परफेक्ट होने चाहिए, जिसमें एग्जाम्पल हो, कॉन्सेप्ट्स हो, थ्योरी हो, वो बहुत अच्छे से प्रिपेयर होने चाहिए। सेकंड प्रेफरेंस है आपका कोचिंग मटेरियल। सबसे ज्यादा हेल्पफुल कोचिंग मटेरियल हो रहा है आजकल का ट्रेंड ऐसा है, आजकल के पेपर ऐसे सेट हो रहे हैं कि जो कोचिंग्स में पढ़ाया जाता है बिल्कुल उसी टाइप के सवाल आ रहे हैं, क्योंकि कोचिंग वाले जो पढ़ाते हैं ना वो एक्चुअल में ट्रेंड को देख के ही पढ़ाते हैं, और वही एक्चुअल में एक्सट्रैक्शन होता है, मतलब निचोड़ होता है वो, ठीक। उसके बाद तीसरा है एचसीवी। एचसीवी के सारे के सारे सवाल आपको आने चाहिए, यानी कि अगर मैं कहता हूं कि एक किसी चैप्टर में 60 सवाल हैं तो कम से कम उसके 55 क्वेश्चन आपको आने चाहिए। लास्ट के 2-4 क्वेश्चन थोड़े एचसीवी में ऐसे होते हैं ना एडवांस टाइप, अगर वो आप नहीं भी कर रहे हो तो ये स्टार्टिंग के 55 क्वेश्चन तो करने ही करने हैं, 50 सवाल तो जरूर करने हैं आउट ऑफ 60, ठीक, बिल्कुल डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू मेंस हो रही है। अब चौथी चीज है पीवाईक्यू। भाई तीन चीज श्योर कर ली आपने, चौथी चीज है पीवाईक्यू। बच्चों जो पीवाईक्यू है ना उसको आप हल्के में मत लेना। 35% से लेके 40% तक पीवाईक्यू रिपीट हो रहे हैं, रिपीट हो रहे हैं हर साल।
35 से 40% पीवाईक्यू ऐसे हैं जो केवल डेटा बदल के आ रहे हैं, तो इसलिए पीवाईक्यूज करने जरूरी है। और पीवाईक्यू करने का तरीका क्या है, जैसे कोई चैप्टर कर रहे हो ना आप, ठीक है ना, उसके 20-25 पीवाईक्यू उसी टाइम कर लो चैप्टर के साथ साथ ही। इनफैक्ट चैप्टर से पहले ही आप देख लो ताकि आपको ये पता चल जाए कि मुझे क्या पढ़ना है, ठीक है ना। और बाकी के आप बाद में जब रिवीजन करोगे तब करना है। तो पीवाईक्यू को साथ साथ में चलाना बहुत जरूरी है, ठीक है बच्चों। तो ये थे सारे टॉपिक्स जो आपको दिखाए हैं मैंने फिजिक्स के, ऐसे केमिस्ट्री और मैथ में भी होंगे, उनका भी आपको ध्यान रखना है। बाकी के सर लोग आपको वो करा देंगे, बता देंगे डेफिनेटली, ठीक है बच्चों। तो ये टॉपिक आपको बहुत बेहतरीन तरीके से प्रिपेयर करने हैं। Best of luck, thank you. Motion है तो भरोसा है।